हेलो एवरीवन, नमस्कार सभी को, सत श्री अकाल, good morning, hope you are all doing great. आज इस वीडियो में कुछ अलग सी बात करेंगे, आपकी ही बात करेंगे बेसिकली, ठीक है? क्योंकि आपकी बात इसलिए करेंगे क्योंकि आप लोग हमेशा जुड़े रहते हो मेरे साथ। बहुत साल हो गए हैं इतने सारे फाउंडर्स को मुझे सुनते हुए, उनकी बात सुनते हुए, उनके साथ इंटरेक्शन करते हुए। कभी आप लोग मुझे कॉल करते हो, कभी मैसेज करते हो, जिनके पास फ़ोन नंबर नहीं मेरा वो मुझे ईमेल भी करते हैं, जिनके पास ईमेल भी नहीं है तो वो मुझे फेसबुक के मैसेंजर पे मैसेज करते हैं। एंड सो ये बहुत सारे कम्युनिकेशंस के वो हैं। कोई कुछ लोग बहुत इधर उधर से फ़ोन नंबर uh, किसी से लेके uh, फिर कॉल करते हैं, uh, फिर वो कहते हैं कि सर हमें दो तीन साल लग गए आपके पास <laughs> पहुंचने के लिए। तो ये ऐसे सारे सिनारियो, और मैं आपकी बातें सुनता रहता हूँ सारे के सारे जो लोग आप पिछले इतने सालों से करते आते हैं, और उसमें कुछ चंद बातें हैं जो कि आ, कुछ लोगों के बिल्कुल बात होती है कि सर कोई बात नहीं, ऑन पैसिव कैसे भी आ रही है कोई प्रॉब्लम नहीं, हमें कोई समस्या ही नहीं है। आ, कुछ की होती है कि सर अब तो आ जानी चाहिए, मतलब कि बहुत टाइम हो गया, मतलब कि, कि बहुत ऐसा कुछ हो रहा है। आ, तीसरे कुछ ऐसे होते हैं कि, कि सर बहुत मुश्किल अब हो गया, गुजारा नहीं हो रहा। एंड uh, कुछ को होता है कि कुछ इलाज करवाना होता है, आ, कुछ उनके घर में इतनी पैसे की दिक्कत है, या अचानक उनको पैसे की ज़रूरत आन पड़ी है, तो ऐसे होते हैं। कुछ ये होते हैं कि मतलब कि शायद ऑन पैसिव आएगी भी या नहीं आएगी, राइट। तो ऐसे ऐसे चीज़ें होते हैं, बट मोस्टली क्या होता है कि बहुत पॉजिटिव वाले ही होते हैं, कोई ऐसा नेगेटिव वाला नहीं होता। बट अगेन उन सारी चीज़ों से एक चीज़ झलकती है कि हम लोग कैसे एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, हम लोग कैसे शेयर करते हैं अपनी अपनी बातें सारे की जितनी भी हैं। अब इसमें एक जो सबसे बड़ी बात है वो क्या है, वो है मिस्टर ऐश जो इस सिस्टम को बना रहे हैं। तो मेरी भी बहुत बार बात हुई ऐश के ऐश के साथ इन मुद्दों को लेकर। वो भी हमारी तरह ही है बेसिकली। अगर हम हम ये ये बात ना सोचें कि एज ए सीईओ कंपनी है तो शायद कोई ऐसा आदमी है कि पता नहीं क्या है ये।
एग्जैक्टली हमारे जैसे ही हैं वो, एग्जैक्टली ओके, जैसे हम हैं, ओके, या आप मुझे नहीं जानते थे या मैं आपको नहीं जानता था, बट हम अब एक दूसरे के साथ बात कर लेते हैं। और एक आम वो जो एक आम घरों के लड़के हैं वही हैं, ऐश भी ऐसे ही है, ओके। बट वो कुछ चीज़ बनाना शुरू किया उन्होंने उस लेवल की, आ, तो इसलिए वो हम उनको उस नज़रिए से अब देखते हैं कि कोई आदमी कोई कुछ ऐसा कुछ बना रहा है जो कि बहुत बड़ा है, जो कि आ, आ, हमें हमारी लाइफ को सेट करने वाला है। तो अब हम उनको उस नज़र से देखते हैं, तो हमारी एक्सपेक्टेशंस हैं उतनी ही ज़्यादा ज़्यादा हो जाती हैं किसी से भी। जब वो कोई आदमी हमें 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 होप देता है तो नेचुरली, क्योंकि वहाँ पे हमें कुछ अपनी लाइफ रोशनी की तरफ जाती हुई दिख रही है, तो इसीलिए वो है। अब मिस्टर ऐश को ये सारी चीज़ों का मालूम है कि दुनिया में क्या हो रहा है, दुनिया में किस किस लेवल के ऊपर लोगों को पैसा चाहिए, ओके। और वो एक कंट्री की बात नहीं है, मैं इंडिया की बात नहीं कर, हर एक कंट्री में बहुत बहुत सारे ऐसे लोग हैं, ठीक है, कहीं कहीं जगह पे कुछ सिस्टम्स अगर ओके हैं, ठीक है, बट पैसा उनको भी चाहिए। आ, कुछ डेवलपिंग कंट्रीज हैं उनको पैसा और चाहिए, कहाँ पे कुछ और भी गरीब कंट्रीज हैं उनको भी पैसा चाहिए। तो मिस्टर ऐश को ये सारी चीजें मालूम हैं, और जब वो ये इस सिस्टम को बना रहे हैं हमारे साथ मिलके सारा, तो वो सारे चीजों को साथ में लेके चल रहे हैं कि किस लेवल के ऊपर आके हम सब लोगों को, दुनिया के लोगों को ये पैसा चाहिए, इसीलिए वो ऑन पैसिव को बनाना शुरू किया उन लोगों ने। तो ये बात मैं भी समझता हूँ कि आपको कितनी पैसे की ज़रूरत है जब आप मैसेज करते हो। कोई तो ये कहता है कि सर थोड़े बहुत तो दे दें और पैसे दे दें, बाकी का ठीक है चलता रहेगा। वो भी समझते हैं कि बहुत लंबा चौड़ा प्रोजेक्ट है एंड तो वो कहते हैं कि हमें थोड़ा तो पैसा दे दें ऐश, और तब तक हमारा चल जाएगा, और वो बाकी का चलो बनाते रहें, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट इसमें थोड़ा सा ये बात है कि जब मिस्टर ऐश ने ये सिस्टम बनाना शुरू किया तो धीरे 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 करके सिस्टम ही बड़ा हो गया असल में। जैसे हम लोग भी इतने, हमें नहीं मालूम था कि हम इंडिया में से पाँच छः लाख हो आ, आ, आ जाए, हमें, मुझे तो बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था ये वाले का, ठीक है ना। मुझे तो जस्ट थोड़ा सा अंदाज़ा कि ठीक है जिन जिनको बोल रहे हैं वो लोग आ जाएंगे, ठीक है ना, हजार, दो हजार, पाँच हजार, दस हजार लोग ऐसे होंगे, मुझे इतना अंदाज़ा था। पर ऐसा बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि लाखों लाखों में करीब करीब पाँच छः लाख लोग हो जाएंगे यहाँ पे, राइट। तो ऐसे ही मिस्टर ऐश को जब वो बनाने लगे सिस्टम, ऐसा बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि इतने लाखों लोग चौदह मतलब 1.4 मिलियन लोग उनके साथ आके जुड़ जाएँगे। ओके, क्योंकि उनके उनके एक और बहुत ही एक्सपर्ट गुरु हैं उनके साथ, तो उन्होंने बोला था एक बार मिस्टर ऐश को कि ऐश अगर पचास हजार लोग, ओके, अगर तू एज ए मार्केटिंग का सिस्टम, एज ए अपना जो सिस्टम सारा लॉन्च करने की सोच रहा है, तो तुझे अपने लोग चाहिए जो कि तेरे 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 वो मतलब कि उस सिस्टम में हो सारे के सारे लोग वो, तो कम से कम तुझे पचास हजार लोग चाहिए, तब तब तेरा ये सिस्टम बहुत बढ़िया चलेगा, तब तू बहुत अच्छे लेवल के ऊपर आ, आ, मतलब कि एक बिजनेस को खड़ा कर पाएगा। तो बट यहाँ पे पचास हजार नहीं, यहाँ पे 1.4 मिलियन लोग आ गए। ये ऐश को भी अंदाजा नहीं था। अब जब मिस्टर ऐश ये सिस्टम को बना रहे थे, इस सिस्टम को बनाते बनाते उन्होंने बहुत सारी बातें कही, क्योंकि वो भी पहली तरह जब आम आम एक इंसान है जैसे हम हैं, तो वो भी पहली बार इस सिस्टम को बना रहे थे। ओके, तो अगर 2020 में सितंबर में उन्होंने बोला था कि हम 2020 में लॉन्च कर रहे हैं, ओके, ये क्योंकि लोग बहुत सारे ऐसे बोलते हैं सर तब भी बोला गया था मिस्टर ऐश के द्वारा, तो वो बात झूठ निकली, ये निकली। तो 2020 के सितंबर में मिस्टर ऐश ने बोला था कि ओके हम 2020 में ही लॉन्च हो रहे हैं। क्यों बोला था? क्योंकि वो ये चीजें जब बना रहे थे अपने सब उनको दिख रहा था कि ठीक है चार पांच महीने में ये सारी चीजें हो जाएंगी और हम दिसंबर तक लॉन्च हो जाएंगे। आम लोग ऐसे ही करते हैं, जो एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेशंस होती हैं, जो चीज काम कर रहे थे उनको भी अंदाजा होता कि ऐसा कुछ हो जाएगा, बट उनको ये अंदाजा नहीं होता कि क्या होने वाला है तीन चार महीने में, ये किसी को अंदाजा नहीं होता। तो वहां से कुछ चीजें बिगड़ी 2020 के दिसंबर में ही, और वो डिले हुई, थोड़ी उसको चेंज किया गया 2021 में चीजों को, फिर दोबारा से वो चीजों को किया गया, बनाया गया। दो हज़ार दो हज़ार इक्कीस में वो सारी चीज हो गई। बाईस आते आते आपको आपने देखा बुर्ज खलीफा खलीफा के ऊपर जब हम मार्केटिंग करने लायक हो गए, ओके, हम उस लेवल के ऊपर चले गए, तो वो सारा शुरू हुआ, चीजों को धीरे धीरे वो सारा कुछ सेटअप कर दिया। और उस सेटअप करने के साथ साथ अब जब हम एक चीज भूल जाते हैं, चीजें सेटअप होगी, सारा कुछ हो गया और वो तो होना है, बट कुछ चीजें बनने के बाद शुरू होती हैं फिर वो, ओके, मार्केटिंग जब वो हो जाती है उसके बाद वो बड़े-बड़े कॉर्पोरेशंस, बड़े-बड़े चीजों के पास तब पेश की जाती हैं कि ओके अब देखिए, अब हमारा ओ कनेक्ट रेडी है, अब हमारा ये रेडी है, अब हमारा ये रेडी है, तो उन लोगों को फिर साथ में लिया जाता है। ओके, तो उन लोगों को साथ में लिया गया अभी, ठीक है, पिछले 2022 में भी लिया गया, 23 में भी लिया गया, वो सारी चीजों को साथ में बेटा टेस्टिंग भी साथ में वो सारी चल रही थी साथ में, जो नए प्रोडक्ट बने उसके बाद, तो ये सारा सिनेरियो। तो अब इसमें आप भी आ जाते कि पैसा नहीं है और लेट हो गया, क्योंकि हमारी एक्सपेक्टेशन जिस जिस दिन हम ज्वाइन हुए थे ऑन पैसे में उसी दिन से शुरू हो गई थी, राइट। और बट वो क्योंकि बन रही थी सारी की सारी चीजें, और बीच में बीच में जो चैलेंजेस आने थे ना ये मिस्टर ऐश को मालूम था ना ही हमें मालूम था कि इतने इतने चैलेंजेस आए। तो अल्टीमेटली जाके सितंबर में वो सारी चीजें शुरू करनी पड़ी मिस्टर ऐश को कि ओके ठीक है, अब हमें अब हम लोगों को ऐसे ऐसे पैसा दे सकते हैं। तो वो भी सब सही कर दिया था, बट वो वो कहीं फिर वही बात होगी कि सब कुछ करने के बाद भी ये वाली जो बात थी कि पैसा में ही ग्लिच पड़ गया वहां पे, ओके, और वहां पे वो ऐसा ग्लिच हुआ कि वो चीज को रोकना पड़ा। तो अब अब क्या सिचुएशन है कि वो चीज को रोकने के बाद एक बात और समझ आई है कि नहीं, मुझे ये पहले पैसे का ही प्रोडक्ट बन गया, एक एक चीज हो गई है, बट जब मैंने लोगों को पैसा देना है, अगर वही लोगों को सही तरीके से आपकी जेब में नहीं पहुंचेगा, जो कि एक मेरा आइडिया है, तो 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 फिर सिस्टम काय का है वो, ओके। तो फिर उन्होंने अल्टीमेटली ये डिसीजन दिसंबर में पिछले जो भी ले लिया था कि नहीं, इसको अभी बिल्कुल ही रोक के, तो जनवरी में वो सिस्टम को रोका और उसके बाद धीरे धीरे करके उस चीज सिस्टम को टेस्ट किया, नए लोगों को बीच में सिस्टम्स को जो प्रोसेसर्स थे उनको लेके आया, उनके साथ डील्स हुई, किसी की कुछ कैपेसिटी है, किसी की कुछ है, किसी का कोई रेगुलेशन है, किसी का कुछ है। तो ये करते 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 हम ये जून में हैं हम लोग सारे के सारे। मिस्टर ऐश को बाखूबी मालूम है कि आपको पैसा देना है, वो तो सितंबर में देने के लिए रेडी थे जब सिस्टम शुरू किया था। तो आप घबराइए मत कोई भी, ये ये चालू होने वाला सारा का सारा एक एक बात का उनको मालूम है, एक एक बात उनको बताई भी जाती है मेरी तरफ से, ओके। और उनको मालूम है कि किस लेवल के ऊपर आके बेचारे लोग इतने टाइम से मेरे साथ खड़े हुए हैं, ये भी उनको एहसास है। तो एक एक चीज का एहसास है कि नहीं तो लोग ज्यादा देर रुकते नहीं है कहीं पे भी, बट लोग रुके हुए हैं यहाँ पे, तो ये ये बात का भी उनको एहसास है, एक एक चीज का एहसास है। तो ऑन पैसिव कहीं जा नहीं रही, ऑन पैसिव आपके आपको सक्सेसफुल करने के लिए वो डिले वाला जो प्रोसेस है उसको एकदम सही करके, ताकि वो जो पैसा रुके ना, फिर रुकना नहीं चाहिए। जैसे दो हज़ार सितंबर दो में जब स्टार्ट हुआ तो पैसा रुका, तो रुकना नहीं चाहिए, ओके। तो इसीलिए वो सारी चीजों को दुरुस्त करके अच्छा करके, ये डिले हमारे लिए अच्छा है, ओके। इसमें कितने भी दिन लगते हैं तो अच्छी बात है कि आने वाले जो टाइम है तब ये सिस्टम बिल्कुल रुकना, तो तब वो जो बात आप लोग करते हैं कि हमें पैसा चाहिए वो चाहिए, तो वो सदा के लिए आपके पास पैसा आता रहे। ये नहीं कि थोड़ा सा आया फिर कुछ हो गया और फिर ऐसा कुछ हो गया तो फिर आपकी हालत तो वही हो जाएंगे।
राइट, जो अभी हैं, तो वो चीज ना रुके, महीने दर महीने आपको वो चीजें आती रहें। बीच में चीजों को डाला, मिस्टर ऐश ने कई चीजें की कि यस आदमी को एक बार ही पैसा देना पड़े अपनी जेब में से, तो अगर एक बार देना पड़ेगा तो मुझे सिस्टम को ऐसा डिजाइन ऐसा, ऐसा करके करना पड़ेगा ताकि मेरे सिस्टम से में से हमेशा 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 के लिए इनकम जनरेट होती रहे। वो चाहे मार्केटिंग है, चाहे, चाहे प्रोडक्ट है, चाहे कहीं प्रोडक्ट सेल है, चाहे, चाहे कुछ और इंटरनेट की चीजें जहां से रेवेन्यू जनरेशन होती रहे हमेशा, ताकि जो लोग मेरे साथ जुड़े होंगे उनको सदा के लिए आते रहे। अब वो आती रहे और आपकी जेब में डालने का जो एक बीच में जो एक चीज है वो है प्रोसेसर्स, ओके, तो वो उनको दुरुस्त करने थे, तो वो दुरुस्त कर रहे हैं। तो इसलिए वो जिस दिन दुरुस्त हो गए, वो जिस दिन सही हो गए सारे के सारे प्रोसेसर, और वो रुके ना, सबसे जो बड़ी बात वो उनके साथ कर रहे हैं कि रुकना नहीं है मुझे फिर उसके बाद, ओके, आप और दस दिन ले लीजिए, आप और दस दिन एक्सटेंशंस आ रही हैं, लो लो और लो, रुकना नहीं है। मतलब कि एक बार स्टार्ट हो गया तो सदा के लिए चलना है, मतलब ओके, रुकना नहीं है। तो इसीलिए जब एक्सटेंशंस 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 आ, आ, आप सोचते हो कि शायद क्यों दे रहे हैं यार, क्या हुआ, एक बार ही दे दो, वो दे दो, तो ऐसा नहीं है, ओके। चीजों को किया जा रहा है, एक ने कर दिया, दूसरे के ये शायद ना हुआ होगा, तीसरे का हो गया, शायद चौथे का ना हुआ हो, राइट। और, और उसमें और भी बहुत सारी चीजें होती हैं, right. So there are so many things. और वो पैसे भी रुक गए थे, वो भी आ गए, एंड उसको भी ओके करके टेस्ट करके, तो टेस्टिंग का भी एक बहुत बड़ा पार्ट है, हो रहे हैं। कुछ लोगों के वॉलेट्स गलत थे, वो सही किए, सिस्टम को सही, तो धीरे धीरे करके वो सारी चीजों को समाप्त करके जब हम आपके सामने मिस्टर ऐश लाने वाले हैं, उसके बाद वो उनका है कि अब मुझे रुकना नहीं है, तभी सक्सेसफुल होगा ये सिस्टम ये, ठीक है ना। प्रोडक्ट भी बन जाएंगे, सारा कुछ हो जाएगा, बट ये पैसे देने वाला जो एक सिलसिला है वो नहीं रुकना चाहिए कभी भी। तो उसके लिए ही ये सारा कुछ टाइम लग रहा है, I hope. तो वो, वो एहसास है उनको, तो आप, आप लोग जस्ट, जस्ट उस चीज को वेट करिए, ओके, ताकि रुके ना। हमें, हमें हमारी सक्सेस उसी में है कि हमारा सिस्टम ना रुके, ओके। सिस्टम रुक, रुकता है तो हमारा फेलियर है, वो चाहे हमारे, हमारे एक बार पैसे आ जाएंगे, दो बार जो रुक गया तो फेलियर है। तो सिस्टम ना रुके, इसीलिए वो टाइम लगने दीजिए या जितना भी लगता है, एंड उसके बाद जब वो चले सदा के लिए चलता रहे। एंड I hope कि यही हमारा सक्सेस होगी सबकी। आ, आ, तो आपको वेट करिए, आपके, आपका एक एक चीज का एहसास है मिस्टर ऐश को, एक एक बात का एहसास है उनको कि लोगों को किस लेवल के ऊपर आके पैसा चाहिए, किस लेवल के ऊपर लोगों के पास पैसा नहीं है, किस लेवल के ऊपर आके मुझे ऑन पैसिव को अपलिफ्ट करना है लोगों को पैसे के थ्रू, राइट। तो इसलिए वो सारा कुछ एकदम सही करना चाह रहे हैं, तो इसलिए वो, वो थोड़ा वेट जो हम लोग कर रहे हैं वो I think worth होने वाली है वेट वो, और वो हमें शायद करनी चाहिए सबको, सबको without any panic, without any negativity, okay. तो जिनके दिमाग थोड़ा नेगेटिव हो रहे हैं प्लीज उस पॉजिटिव हो जाइए, इधर ही हैं सब लोग, ओके, don't be panic.
Be positive always, okay. कोई यहाँ से इधर का उधर नहीं हिलेगा कभी भी, ये ये गारंटी है, ओके मिस्टर ऐश की, कि वो जब बनाने तो वो इधर ही रुकने के लिए, क्योंकि ये एक जस्ट एक आम सी कंपनी नहीं है। सो ये सारा सिनेरियो है। तो ये वीडियो बनाने का मेरा ये था कि हम आप क्या सोचते हैं तो वो सब मुझे भी मालूम है, मिस्टर ऐश को भी मालूम है ये सारी की सारी चीज़ें, और हम लोग ऐश को हमेशा बताते भी रहते हैं थ्रू वेरियस मीडियम। तो इसलिए be positive always and yes definitely we are going to rock. और ये गारंटी है मिस्टर ऐश की कि मुझे इस धरती के ऊपर जितने भी लोग हैं उनको अपलिफ्ट करना ही करना है, नो मैटर what, कितनी भी दिक्कत आ जाए तो कमिटमेंट एंड वो सारी चीजें थे, तो इसलिए आप पॉजिटिव रहिए बिल्कुल। एंड ऑलरेडी पॉजिटिव है, जस्ट ये ये नहीं है कि आप पॉजिटिव नहीं है, पॉजिटिव हो, मुझे मालूम है सारे के सारे लोग, बट कई बार थोड़ा, कई बार हर एक के दिमाग में थोड़ी बात आती है, तो इसलिए वो है कि हमें as a as a leader मान लो, एज ए अपना ब्रदर मान लो, जो भी मान लो, तो हमें थोड़ा वो होता है कि कई बार क्योंकि अनसर्टनटी जो दिमाग में हमेशा रहती है ना, क्या होने वाला है, कुछ हो भी रहा है या नहीं हो रहा, तो वो रहती है, एज ए ह्यूमन टेंडेंसी है वो, क्योंकि जब जिस जिस चीज़ के साथ हम इतने शिद्दत से जुड़े हुए हैं तो I know आप लोग केयर करते हो उस चीज़ की कि क्या हो रहा है देखें, तो आप लोग नेगेटिव नहीं हो, जस्ट थोड़ा सा डर होता है कई बार माइंड में, तो वो डर को भी निकाल दीजिए यहाँ पे, okay. There is nothing to get panic, okay, we all are here, हम सब लोग आपके साथ हैं, मिस्टर ऐश हमारे साथ हैं, सबसे जो बड़ी बात है मिस्टर ऐश हमारे सबके साथ हैं, ओके, वो लोगों के साथ नहीं है जो बड़े बड़े हैं उनके साथ नहीं है, वो हमारे साथ हैं, तो इसलिए हमें पूरा पॉजिटिव रह के उनका साथ देना चाहिए। और just it's a matter of time, जब चीज़ें आपके सामने होंगी एंड फिर सब फिर, फिर तो बस सबकी बल्ले बल्ले है, okay. So anyways thank you very much and love you all.